तो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं बात करने जा रहा हूँ चमेली के फ़ायदे के बारे में। तो दोस्तों, ये जो पौधा आप देख रहे हैं ना, ये है चमेली का पौधा। और चमेली अनेक बीमारियों को दूर करने के लिए सक्षम मानी जाती है। ये चमेली के पत्ते, इन पत्तों को चबाने से चेहरे में सनसनाहट होती है। जी हाँ दोस्तों, जीभ में झंझनाहट होती है और ये एक तीव्र होता है। तो जिनको अक्सर मुँह में छाले बने रहते हैं और किसी भी औषधि से ठीक ना होते हों, याद रखिएगा, छाले किसी भी औषधि से ठीक ना होते हों, तब चमेली के पत्तों का प्रयोग किया जाता है। चमेली के पत्ते जो अधिकतर गुटखा खाते हैं, पान, तम्बाकू, खैनी खाते हैं, उनको अधिकतर जो है छाले हो जाते हैं। ऐसे में वे तीखा नहीं खा सकते या फिर उनके थोड़ा सा भी मिर्च खाएँगे तो तीखा लगेगा, छाले बहुत परेशान करते हैं, बार बार छाले होते हैं। उसमें चमेली के पत्तों को तोड़ें, चार पांच पत्तों, और मुंह में चबाएं, धीरे धीरे चबाते रहें। तो ऐसा एक दो दिन करने से ही छाले खत्म हो जाती है। और जिनको गर्मी के कारण छाले होते हैं, अक्सर छाले होते रहते हैं, वे भी चमेली का प्रयोग करके लाभ पा सकते हैं और ऐसा करने से फिर छाले नहीं होते। जी हाँ दोस्तों, चमेली छालों को दूर करने के लिए अद्भुत मानी जाती है। और जिनको अक्सर कब्ज बनी रहती है, एसिडिटी बनी रहती है, पेट में जलन होती है, अफारा होता है, पेट फूलता है, अगर ये समस्याएं हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम गड़बड़ रहता है, पाचन शक्ति कमज़ोर रहती है, तो आप चमेली का प्रयोग कर सकते हैं। उसमें आप थोड़ा सेंधा नमक, थोड़ा आप अजवाइन, थोड़ा सौंफ और लेकर के थोड़ा ले लें आप चमेली के पत्ते। इन सभी को आप पीस करके और उस चूरन को हल्के गुनगुने जल के साथ अगर सेवन करते हैं सुबह और शाम दो से तीन दिन ही, तो आपके पेट की समस्त प्रकार की बीमारियां दूर होंगी, आपका हाजमा दुरुस्त होगा, आपका पाचन शक्ति सही हो जाएगी। दोस्तों, ये चमेली है, चमेली सर को दूर करती है, जिनका दर्द हो रहा है सर में, तो चमेली के पत्तों का पीस करके पेस्ट लगाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, अगर किसी को आधा शीशी दर्द होता है या पूरा दर्द होता है, उसमें आप इस चमेली के पत्तों को लेकर के और पीस करके पेस्ट बना लें। शाम को सोते समय मस्तक पर लेपन करें, इससे जो सरदर्द होता है वो दूर होता है। दोस्तों, सरदर्द को दूर करने के लिए चमेली के पत्ते बहुत ही बेस्ट है, बहुत ही गुणकारी है। तो ये देखिएगा, इस तरीक़ा से पत्ता होता है चमेली का। चमेली दो तीन प्रकार की होती है, जैसे बड़ी चमेली, छोटी चमेली, इस तरीक़ा से आप इसको ध्यान से देख सकते हैं। धन्यवाद।